हेलो एवरीवन, सो आज की इस क्लास में sociology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं एंड इस क्लास में प्रश्नों का जो लेवल होगा वो आपके नेट जेआरएफ एग्ज़ाम के साथ साथ ASSISTANT PROFESSOR Exam के लिए रहने वाला है। इससे पहले छः और क्लासेस हो चुकी हैं, उनका आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR Exam की तैयारी कर रहे हैं sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है, आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। ओके, प्रश्न है, हिंदू विवाह में विच्छेदन के लिए कौन सा कारण जिम्मेदार है? ऑप्शंस दिए गए हैं, विजातीय विवाह की वजह से बंधनों का टूटना, अनुबंधीय तरीके से विवाह की धारणा पर ज़्यादा जोर दिया जाना, बहुविवाह प्रथा पर रोक लगाना, अंतर्जातीय विवाह एवं विधवा पुनर्विवाह को सामाजिक अनुमोदन दिया जाना। हिंदू विवाह में विच्छेदन के लिए, यानी कि जो हिंदू विवाह में विघटन हो रहा है, जो तलाक वाली सिचुएशन आ रही है, उसके लिए कारण क्या है, इनमें से किस वजह से ऐसा हो रहा है? राइट आंसर अनुबंधीय तरीके से विवाह की धारणा पर ज़्यादा जोर दिया जाना, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से किस समाजशास्त्री ने भारत के विभिन्न क्षेत्रों के संदर्भ में नातेदारी प्रथा के बारे में लिखा है? ऑप्शंस है P H Prabhu, Irawati Karve, G S Ghurye, K M Kapadia. इनमें से किसने भारत के विभिन्न क्षेत्रों के संदर्भ में नातेदारी प्रथा के बारे में लिखा है? राइट आंसर इरावती कार्वे है, बी यहाँ पर राइट है। इरावती कार्वे ने जाति प्रथा की दो प्रमुख विशेषताएं बताई थी, एक तो अंतर्विवाह बताया था और दूसरी परंपरागत व्यवसाय। अंतर्विवाह और परंपरागत व्यवसाय, ये जो दो विशेषताएं हैं कास्ट सिस्टम की, इरावती कार्वे ने बताई हैं। प्रश्न है, पितृवंशागत नम, नंबूदरियों के संयुक्त परिवार को कहते हैं इलम, तारवाड़, कुरिना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इलम होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। प्रश्न है, निम्न में से पूर्वामुखीकरण परिवार का उदाहरण है, जिसमें जन्म हुआ है, जिसमें विवाह हुआ है, जिसमें गोद लिया है या फिर जिसमें सदस्यता पाना चाहता है। सही क्या होगा?
ये किसकी अवधारणा है? वार्नर ने नाभिकीय परिवार के दो प्रकार बताए थे। वार्नर ने नाभिकीय परिवार के दो प्रकार बताए थे, एक था जन्म मूलक परिवार और दूसरा था प्रजनन मूलक परिवार। एक था जन्म मूलक परिवार, दूसरा था प्रजनन मूलक परिवार। जन्म मूलक परिवार जिसमें कि व्यक्ति का जन्म हुआ है और ऐसे परिवार में उस व्यक्ति के माता-पिता के साथ-साथ उसके जो भाई बहन हैं वो रहते हैं। और जो प्रजनन मूलक परिवार है, इस परिवार का निर्माण व्यक्ति अपने विवाह के बाद, शादी के बाद करता है और ऐसे परिवार में पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे रहते हैं। तो यहाँ पर इसमें जिसमें जन्म हुआ है होगा राइट ये होगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, पति द्वारा तलाकशुदा पत्नी को दिए जाने वाले अनुरक्षण भत्ते को क्या कहते हैं? डोवर, मेहर, निवारिका, वधु की कीमत। पति द्वारा तलाकशुदा पत्नी को दिए जाने वाले अनुरक्षण भत्ते को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर निर्वाहिका होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसने भारतीय परिवार को 12 श्रेणियों में वर्गीकृत किया है? K M Kapadia, I P Desai, P M Kolenda, I Karve, यानी कि इरावती कार्वे। भारतीय परिवार को 12 श्रेणियों में वर्गीकृत किसने किया है? और परिवार, इस पर पूरी क्लास ली जा चुकी है, अभी जल्द ही क्लास हुई है जिसमें कि परिवार की, परिवार का अर्थ क्या है, परिवार की जो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं उनको कराया गया, साथ में जो परिवार की परिभाषाएं दी गई हैं महत्वपूर्ण उनको बताया गया है, परिवार की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है, और इसके अलावा समाजशास्त्र में जो, जो समाजशास्त्रियों के द्वारा परिवार पर अध्ययन हुए हैं और संयुक्त परिवार के जो प्रकार है या परिवार से संबंधित जो क्लासिफिकेशन किया है लोगों ने, इन सभी को उन क्लासेस में बताया गया है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताए गए और फिर बाद में Mcqs कराए गए हैं। इसका आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, वहां से आप इस क्लास को देख सकते हैं। और यहाँ पर पीएम कोलेंडा हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर देखिए, प्रतिलोम, बहिर्विवाह, अनुलोम, अंतर्विवाह से संबंधित बताइए सही क्या होगा, मिलान करके बताइए राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पर ऑप्शन डी होगा, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। प्रश्न है, उत्कृष्टता की संस्कृति की अवधारणा किसने दी है? Saint Simon, Pierre Bourdieu, Robert Merton, Durkheim. उत्कृष्टता की संस्कृति की अवधारणा किसकी है?
राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? इसको ऐसे कर लीजिए, ठीक है। देखिए, अपने वंशानुक्रम समूह के बाहर से जीवन साथी के लिए जो मतलब कि वंश वंश से बाहर जब विवाह होता है तो ऐसा विवाह बहिर्विवाह कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर सेकंड होगा राइट, ठीक है। फिर उच्च जाति की स्त्री जब निम्न जाति के पुरुष के साथ विवाह करती है तो ये प्रतिलोम हो जाएगा, और अपनी जाति के अंदर विवाह करना ये अंतर्विवाह है, आपको पता है। फिर उच्च जाति के पुरुष निम्न जाति की स्त्री से विवाह करते तो उसे अनुलोम विवाह कहा जाता है, ठीक है। उत्कृष्टता की संस्कृति किसकी है? पियरे बोर्दियू, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, भूमिका और प्रस्तुति के संदर्भ में सही कथन का चयन कीजिए। भूमिका वह कार्य है जिसे एक व्यक्ति प्रत्येक प्रस्तुति के अनुरूप संपन्न करता है। भूमिका और प्रस्तुति में कोई संबंध नहीं है। यहाँ पर सही बताना है कौन सा है, तो भूमिका और प्रस्तुति में कोई संबंध नहीं है, ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है, ठीक है, ए यहाँ पर राइट है। भूमिका वह कार्य है जिसे एक व्यक्ति प्रत्येक प्रस्तुति के अनुरूप संपन्न करता है। प्रश्न है, सामाजिक संरचना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? Talcott Parsons, Herbert Spencer, Radcliffe Brown, Malinowski. सामाजिक संरचना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा बताइए।
हर्बर्ट स्पेंसर। हर्बर्ट स्पेंसर को सामाजिक डार्विनवादी कहा जाता है। इन्होंने सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत दिया था और सबसे पहले सामाजिक संरचना इस शब्द या इस अवधारणा का प्रयोग किया था हर्बर्ट स्पेंसर ने। ठीक है, सरल समाज का सरलता से जटिलता की ओर विकास होता है, ये भी इनके द्वारा ही कहा गया था। और समाज के दो प्रकार, सैनिक समाज या शिकारी समाज और दूसरा औद्योगिक समाज, हर्बर्ट स्पेंसर ने ही बताए हैं। तो बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसने अपने समाजीकरण के सिद्धांत में सामान्यीकृत अन्य की प्रासंगिकता की चर्चा की है? समाजीकरण का सिद्धांत, ठीक है, उसमें सामान्यीकृत अन्य की जो अवधारणा है उसकी बात इनमें से किसने की है? Cooley, Johnson, Freud, G H Mead options हैं। सामान्यीकृत अन्य की जो अवधारणा है वो किसकी है? जॉर्ज हर्बर्ट मीड की। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। और समाजीकरण की सबसे पहले बात जॉर्ज हर्बर्ट मीड ने ही की थी। इनकी बुक है mind self and society, important book है, इसे याद रखिएगा। प्रश्न है, किसने सामाजिक समूहों को चार श्रेणियों में विभाजित किया है? सांख्यिकी समूह, सहयोगी समूह, सामाजिक समूह, समिति संबंधी समूह। Kingsley Davis, Robert Bierstedt, Johnson, MacIver and Page options हैं। राइट यहाँ पर क्या होगा? सामाजिक समूहों का इन तरीके, इस तरीके से जो वर्गीकरण में किया है या इस तरीके से जो विभाजन किया है सामाजिक समूहों का, इनमें से किसने किया है? ये पीजीटी के एग्जाम में कई बार पूछा गया है। रॉबर्ट बियरस्टेड, और रॉबर्ट बियरस्टेड की बुक का नाम क्या है? The social order. The social order जो कि एग्जाम्स में पूछी जाती है। प्रश्न है, रेडफील्ड द्वारा बताई गई लोक समाज की अवधारणा इसका एक उदाहरण नहीं है। अपेक्षाकृत छोटा पृथकृत समाज, लौकिक समाज, सजातीय समाज, समूह एकता के भाव से ओतप्रोत समाज। लोक समाज की अवधारणा से संबंधित नहीं है ये पूछा जा रहा है। और लोक समाज की अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी थी। इसके अलावा लोक संस्कृति की अवधारणा भी रॉबर्ट रेडफील्ड की है, आपको कई बार बताया गया है। और यहाँ पर राइट आंसर लौकिक समाज होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। ऑस्कर लेविस की गरीबी की संस्कृति की अवधारणा किस अध्ययन पर आधारित है? मैक्सिकन के पांच परिवार, अमेरिका के पांच परिवार, फ्रांस के पांच परिवार, भारत के पांच परिवार। ऑस्कर लेविस ने गरीबी की संस्कृति की अवधारणा दी थी या निर्धनता की संस्कृति की अवधारणा या दरिद्रता की संस्कृति की अवधारणा, इस तरीके से आता है, ऑस्कर लेविस की है।
यहाँ पर सही क्या होगा? ऑप्शन ए होगा। मैक्सिको के पांच परिवार पर अध्ययन किया था इन्होंने और वहाँ पर पाया कि वे लोग गरीबी को एंजॉय करते हैं, जो उनकी सिचुएशन है उससे बाहर निकलने का कोई प्रयास नहीं करते हैं, बल्कि उसी में वे रहते हैं और उसे वे एंजॉय करते हैं, ऐसा उन्होंने वहाँ पर पाया। प्रश्न है, किसने भारतीय समाज के अध्ययन से सभ्यतागत दृष्टिकोण के साथ कौन जुड़ा हुआ है? A R Desai, N K Bose, Nadel, M N Srinivas. तो यहाँ पर क्या होगा? भारतीय समाज के अध्ययन से सभ्यताग्र सभ्यतागत दृष्टिकोण के साथ कौन संबंधित है इनमें से? Nirmal Kumar Bose, N K Bose, option B यहाँ पर राइट होगा। निम्न में से किसने अपने सिद्धांत में दैनिक जीवन और संस्थाओं की सामाजिक संरचना में समान ज्ञान की भूमिका पर प्रकाश डाला है? Peter Berger, Alfred Schutz, Goffman, N K Bose options हैं। इनमें से किसने अपने सिद्धांत में दैनिक जीवन और संस्थाओं की सामाजिक संरचना में समान ज्ञान की भूमिका पर प्रकाश डाला है? सही क्या होगा? पीटर बर्जर, ए यहाँ पर राइट होगा। स्व के विकास के संदर्भ में मैं और मुझे की अवधारणा का प्रयोग किसने किया? फ्रायड, कूले, मीड, दुर्खीम ऑप्शंस हैं। सही क्या होगा बताइए? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मीड। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कूले ने समाजीकरण का सिद्धांत जो दिया है वो कौन सा है, उसे कौन आ, क्या कहकर बुलाते हैं। ठीक है, कूले का जो समाजीकरण का सिद्धांत है वो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। यहाँ पर आ, जो सेल्फ के डेवलपमेंट के रेफरेंस में आई एंड जो मी का जो कॉन्सेप्ट है वो जॉर्ज हर्बर्ट मीड ने दिया हुआ है। इसके अलावा भूमिका ग्रहण, भूमिका निर्वहन की अवधारणा भी जॉर्ज हर्बर्ट मीड की है। प्रश्न है, किसने सामाजिक संरचना की मुख्य समूहों और संस्थाओं के रूप में संकल्पना की जो समाजों को संस्थापित करता है? Radcliffe Brown, Nadel, Ginzberg, Arfurth options हैं। राइट क्या होगा यहाँ पर? जिन्सबर्ग होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। संस्कृति और सभ्यता के बीच मूलभूत अंतर बताना है क्या है? आइए देखते हैं। संस्कृति वह है जिसे हमने प्राप्त कर लिया है और सभ्यता वह है जिसे हम प्राप्त करने की आकांक्षा करते हैं। संस्कृति का संबंध बुद्धि से है और सभ्यता का संबंध अनुभव के साथ है। संस्कृति गौण है परंतु सभ्यता प्राथमिक है। हम जो है वह संस्कृति है और हमारे पास जो कुछ है वह सभ्यता है। सही यहाँ पर क्या है संस्कृति और सभ्यता से संबंधित?
जो सही तरीके से इसे परिभाषित कर रहा है? ऑप्शन डी, हम जो कुछ है वह संस्कृति है और हमारे पास जो कुछ है वह सभ्यता है। डी यहाँ पर राइट होगा। प्रस्थिति समुच्चय की अवधारणा किसने दी है? Kingsley Davis, Merton, Parsons, Linton options हैं। प्रस्थिति समुच्चय, स्टेटस एंड रोल यानी कि प्रस्थिति और भूमिका, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, वहां से आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, आपके हर एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इससे रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड। तो यहाँ पर क्या होगा? मर्टन होगा, ठीक है, मर्टन होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। स्टेटस सेट का जो कॉन्सेप्ट है रॉबर्ट किंग मर्टन का है। अब स्टेटस सेट होता क्या है, कई बार आपको बताया गया, एक बार फिर इसे देख लेते हैं। स्टेटस सेट, जैसे कि रॉल्फ लिंटन ने कहा था कि परिस्थितियाँ दो तरह की होती हैं, परिस्थिति के दो प्रकार बताए थे ना, एक तो प्रदत्त परिस्थिति और दूसरी अर्जित परिस्थिति। यानी कि एक परिस्थिति वह है जो व्यक्ति को जन्म से ही मिल जाती है, जाति, लिंग, जेंडर जिसे कहते हैं, एज, ये सभी व्यक्ति को जन्म से मिल रही है। दूसरी ओर परिस्थिति ऐसी होती है जो व्यक्ति अपने जीवन में प्राप्त करता है, अपनी योग्यता के अनुसार उसे प्राप्त करता है वो सारी परिस्थिति। जब प्रदत्त परिस्थिति और अर्जित परिस्थिति यानी कि जन्म से मिलने वाली परिस्थिति और योग्यता से मिलने वाली परिस्थिति, इन सभी को इकट्ठा कर देते हैं, इन सभी का योग ही क्या कहलाता है? परिस्थिति समुच्चय या स्टेटस सेट कहलाता है। ठीक है, यह अवधारणा मर्टन की है। प्रश्न है, पर संस्कृति ग्रहण क्या है? अपनी संस्कृति के गुण ग्रहण करना, किसी अन्य संस्कृति से संपर्क, दूसरी संस्कृति के गुण ग्रहण करना या फिर संस्कृति का रूपांतरण। पर संस्कृति ग्रहण क्या है? तो यहाँ पर दूसरी संस्कृति के गुण ग्रहण करना होगा, सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, भूमिका पुंज में अस्थायित्व यानी संघर्ष के संरचनात्मक कारकों का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? Ralph Linton, Parsons, Nadel, R K Merton options दिए गए हैं। भूमिका पुंज में अस्थायित्व संघर्ष के संरचनात्मक कारकों का सिद्धांत किसका है? रॉबर्ट किंग मर्टन का। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। समाज में प्रत्येक व्यक्ति की अनेक परिस्थितियां होती हैं। एक व्यक्ति से जुड़ी विभिन्न परिस्थितियों को निम्न रूप से जाना जाता है: परिस्थिति असंगति, परिस्थिति क्रम, परिस्थिति पुंज, परिस्थिति उत्तराधिकार। बताइए, समाज में हर एक व्यक्ति की कई सारी परिस्थितियां होती हैं और एक व्यक्ति से जुड़ी विभिन्न परिस्थितियों को क्या कहा जाता है? इनमें से क्या कहा जाएगा?
स्टेटस सेट अभी बताया, परिस्थिति पुंज, सी यहाँ पर राइट होगा, मर्टन की अवधारणा है ये। निम्न में से किसने सामाजिक संरचना तथा संरचनात्मक स्वरूप में विभेद बताया है? अंतर किसने किया है सामाजिक संरचना और संरचनात्मक स्वरूप में? Radcliffe Brown, S F Nadel, Edmund Leach, Evans Pritchard options हैं। सामाजिक संरचना और संरचनात्मक स्वरूप में अंतर किसने किया है? सही यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? किसने किया है? रेडक्लिफ ब्राउन ने। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वास्तविक संरचना और सामान्य संरचना, ठीक है। और ब्राउन के अगर बुक्स की बात की जाए तो African system of kinship and marriage एक इंपॉर्टेंट बुक है, African system of kinship kinship and marriage. और सेकेंड बुक है structure and function in primitive society, structure and function in primitive society society ये दो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं ब्राउन की, ये याद रखिएगा, एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। प्रश्न है, सामाजिक संरचना का प्रकार्यवादी दृष्टिकोण सबसे पहले किसने अभिव्यक्त किया? Durkheim, Parsons, Merton, Spencer. सामाजिक संरचना का प्रकार्यवादी दृष्टिकोण सबसे पहले किसने अभिव्यक्त किया? हर्बर्ट स्पेंसर, डी यहाँ पर राइट होगा। मिश्रित परिवार की अवधारणा से संबंधित है Parsons, Linton, Burgess, Murdoch options है। मिश्रित परिवार की अवधारणा किसकी है? परिवार जब पढ़ाया गया था तो वहां पर सब बताया गया था। राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? जीपी मर्डॉक, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। मिश्रित परिवार की अवधारणा जीपी मर्डॉक की है और मर्डॉक ने दो प्रकार बताए थे परिवार के। एक तो बताया था स्वतंत्र नाभिकीय परिवार और दूसरा मिश्रित परिवार। स्वतंत्र नाभिकीय परिवार और दूसरा मिश्रित परिवार, ये जीपी मर्डॉक ने बताए हैं, इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और पार्सन्स की विलगित नाभिकीय परिवार की अवधारणा है। और लिंटन की बात की जाए तो इन्होंने परिवार के दो प्रकार बताए थे, रक्त संबंधी परिवार और विवाह संबंधी परिवार। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, पूर्व औद्योगिक परिवार यह अवधारणा किसकी है? Parsons, Goode, C M Arensberg, Durkheim options हैं। पूर्व औद्योगिक परिवार की अवधारणा किसकी है?
तो यहाँ पर right answer C M Arensberg होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, इनमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? पूर्व औद्योगिक नगर डेनियल बेल, सामाजिक परिवर्तन का अंतर्निहित स्रोत सोरोकिन, संस्कृति निर्माण R Linton, AGI model Parsons. कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये पूछा जा रहा है। राइट आंसर यहाँ पर पूर्व औद्योगिक नगर होगा, डेनियल बेल नहीं होगा, ठीक है। जोबर्ग या सोबर्ग ऐसे लिखा होता है यहाँ पर, ये उनका कॉन्सेप्ट है उसकी बात की है और बाकी के सारे सही हैं। अनिवार्य समूह की अवधारणा से कौन संबंधित है? Bottomore, Ginsberg, Cooley, Ward options हैं। अनिवार्य समूह Bottomore, Ginsberg, Cooley, Ward options हैं। किसकी है ये अवधारणा? वार्ड की, ठीक है, वार्ड की है। वार्ड ने समूह के तीन प्रकार बताए थे, ठीक है, समूह के जो उन्होंने प्रकार बताए थे ऐच्छिक और अनैच्छिक, सॉरी तीन नहीं है दो हैं, ऐच्छिक और अनैच्छिक, ठीक है, ऐच्छिक और अनैच्छिक। अनैच्छिक के जगह आप अनिवार्य समूह ऐसे करके भी एग्जाम्स में आता है तो याद रखिएगा, वार्ड ने बताया, ठीक है। एंड लास्ट क्वेश्चन है, वास्तविक संदर्भ समूह की अवधारणा किसकी है? मर्टन, ऑटो क्लाइनबर्ग, हाइमन या फिर इनमें से कोई नहीं। वास्तविक संदर्भ समूह, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑटो क्लाइनबर्ग, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। I hope ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.